Good evening. Isomerism में बेटा हमने स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म के फाइव केसेस देख लिए थे और आज कुछ क्वेश्चंस देखेंगे कि किस तरह से हम काउंट करेंगे कि कितने हमारे आइसोमर हैं, कैसे हम बना सकते हैं आइसोमर्स। ठीक है, तो एक तो तरीका यही है कि आप हिडन ट्रायल करते रहिए और एक थोड़ा सा उसे ऑर्गेनाइज कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो एक क्वेश्चन से हम शुरुआत कर रहे हैं। मान लीजिए हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं फर्स्ट, और इसमें हम कह रहे हैं आपके पास एक कंपाउंड दिया हुआ है आपको C four H ten O, ये आपको कंपाउंड दिया हुआ है। ठीक है, अच्छा अब आपसे पूछा गया कि भाई इस पे क्या क्या बन सकता है, तो आपको थोड़ी सी अगर प्रैक्टिस हो तो आप कह सकते हैं सर एक तो इसमें अल्कोहल बन सकता है, ठीक है, और एक इसमें ईथर बन सकता है। ठीक, तो आपको अल्कोहल और ईथर अभी केवल ये बनाइए, कुछ और बन सकता है तो उसकी बात भी आगे करेंगे, बट अभी हमें total number of total numbers of alcohol and ether ये बताने। ठीक है, अब इनको कैसे बनाएंगे ये देखिए। तो सबसे पहले बात करते हैं हम अल्कोहल की। अब अल्कोहल में आपको पता है अल्कोहल ग्रुप क्या होता है, O H, O H। तो अब देखिए इसको लिखने का तरीका क्या है, आप इसे लिखेंगे सी फोर एच नाइन और साथ में आप इसमें एक लगा देंगे O H group. ये बात समझ में आई? तो एक चीज हमें ये कंफर्म हो गई कि C four H nine O H अगर हम इसे इस वे में लिख दें तो ये हमारा अल्कोहल होगा। ठीक है, तो अल्कोहल है मतलब ये ग्रुप कंफर्म है, तो इसको साइड करो। अब हमारे इंटरेस्ट का पार्ट क्या रह गया, सी फोर एच नाइन। और आपको याद होगा लास्ट क्लास में हमने आपसे कहा था कि अगर हमारे पास सी फोर एच नाइन लगा हुआ है तो इसको लगाने के तरीके तो हमें पता है, फोर स्ट्रक्चरल थे, आइसोमर्स बन रहे थे, है ना, और टोटल में मैंने आपसे कहा था फाइव। तो मैं दोनों ही चीजें लेके चल रहा हूं, आप चाहें तो लिख लीजिए स्ट्रक्चरल में फोर और टोटल, क्योंकि एक कायरल कार्बन आएगा, वो अभी डिस्कस नहीं किया है, आगे करेंगे स्टीरियो आइसोमेरिज्म जब पढ़ेंगे, बट यहां पे नोट करते चलिए, नहीं तो बाद में बड़ा कंफ्यूजन होता है। क्लियर है? तो हम ये ध्यान रखेंगे कि भाई एक हमारा स्टीरियो वाला भी आएगा और फोर तो स्ट्रक्चरल आई रहे। ठीक है जी, चलिए बहुत बढ़िया। तो अल्कोहल के हमारे पास फाइव स्ट्रक्चर बन गए। अब ईथर, ईथर क्या होता है भाई? तो ईथर में जो ग्रुप होता है सबसे पहले उसको साइड करें। तो ईथर हमारे पास है, ये हमारा ग्रुप हो गया। ठीक है, अब हमारे पास क्या क्या लग सकता है, यहाँ पे आर वन लग सकता है, यहाँ पे are to लग सकता है। ये ईथर है। एक चीज का ध्यान रखना, R one and R two H नहीं हो सकते।
एल्काइल ग्रुप होना जरूरी है, कार्बन होना जरूरी है। ये बात समझ में आई? H नहीं हो सकते क्योंकि H अगर हो गया, भाई दोनों H हो गए तो वाटर बन जाएगा, एक H हो गया तो अल्कोहल बन जाएगा, ठीक है। तो आर वन और are to हमारे कार्बन होने चाहिए। अब आपके पास बचा क्या है? आपके पास बचा है सी फोर एच नाइन। इसको आपको तोड़ ताड़ के आर वन और are to में ब्रेक करना है। भाई आर वन are to आएंगे कहां से? यहीं से तो आ रहे हैं फॉर्मूले के हिसाब से। तो देखिए क्या होगा, आपने कहा सर पहले हमने थ्री कार्बन इसके एक साइड लगाए और बचा जो है वो हमने दूसरी साइड लगाया। ओके, अच्छा एक मिनट, इसमें तो O लगाया ना, सी फोर एच टेन बचा, सी फोर एच टेन बचा है, ईथर है ना, अल्कोहल नहीं है, ईथर है ये। ओके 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 ठीक है, ये आ गया। सी थ्री एच सेवन एक साइड आया, सी एच थ्री एक साइड आया, ये हो सकता है। या दूसरा मैं ये भी तो कह सकता हूं कि मैं इसको ऐसे लगा दूं सी टू एच फाइव, ओके, और यहां पे मैं लगा दूं सी टू एच फाइव, ठीक है। तो ए ऑप्शन और बी ऑप्शन, आप में से कोई ये कह सकता है सर एक और कम करके लगा सकते हैं, लेकिन उससे कोई फायदा नहीं है, मैं दिखा दे रहा हूं आपको बना के। आपने कहा सर ऐसे हमने लगा दिया, हाँ यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा सी थ्री एच सेवन, लेकिन ये और ये तो सेम हो गए ना। ओके, तो इसको मैं यहां से गायब कर रहा हूं कि इसकी हमें जरूरत नहीं है, तो ये दोनों से हमारा काम चल जाना, इतने ही बनेंगे, ठीक है। अच्छा जी, अब बात यह है कि ये स्ट्रक्चर दिखने में तो दो है, लेकिन ये तो बहुत सारे बन रहे होंगे। हाँ, यहाँ पे इसीलिए वो प्रैक्टिस कराई थी। सी थ्री एच सेवन कितनी तरह से अरेंज हो सकता है? एन प्रोपाइल और आइसोप्रोपाइल, बिल्कुल सही आपने कहा सर, ये दो तरह से अरेंज हो सकता है, ठीक है। सी एच थ्री तो दूसरी साइड लगा था, वो तो एक ही तरीके से हो सकता है। तो टू इंटू वन, ये हमारे टू ऑप्शंस आ गए। बहुत ध्यान से समझना। सी टू एच फाइव एक ही तरह से अरेंज हो सकता है। सी टू एच फाइव में तो हमने आपको बताया था, इस पर तो कोई और पॉसिबिलिटी है ही नहीं, कहीं से भी एच निकालो। ओके, तो यहां पे ये एक तरह से अरेंज हो सकता है। तो टोटल स्ट्रक्चर मेरे पास कितने बन गए? थ्री स्ट्रक्चर बन गए। तो अगर आप देखें तो अल्कोहल के स्ट्रक्चरल फोर, टोटल फाइव और ईथर में थ्री स्ट्रक्चर। क्लियर है? बिल्कुल, इसे नोट कीजिए। तो एक और टाइप का क्वेश्चन आपको मिल सकता है। यहाँ पे आपको C four H nine O C four H nine ether दिया हुआ है। उन्होंने कहा find total number of ethers, structural बताने हैं आपको, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे अभी आपको स्टीरियो वाली चिंता करने की जरूरत नहीं है। If alkyl group shifting is not allowed, Alkyl group shifting is not allowed. Alkyl group shifting is not allowed मतलब दोनों side C four H nine ही लगा रहेगा, आप ये नहीं कर सकते कि एक साइड थ्री और कार्बन को इधर उधर नहीं कर सकते, ठीक है। अब देखिए इसका बड़ा सिंपल सा आपके पास तरीका है कि आप क्या कीजिए, ओ तो आपने लगा दिया, ठीक है, अब एक को फिक्स कर देते हैं। मान लीजिए यहां पे मैंने एन ब्यूटाइल लगा दिया, कितने लगा सकते हैं आप ब्यूटाइल में? ब्यूटाइल में आपको पता है फोर लगा सकते हैं, ठीक है। तो पहले मैंने एन ब्यूटाइल लगा दिया, अब एन ब्यूटाइल के साथ यहां पे फोर स्ट्रक्चर पॉसिबल है, फोर स्ट्रक्चर अटैच कर सकता हूं, कौन कौन से? N butyl, sec butyl, isobutyl और टर्शियरी ब्यूटाइल, सारे लगा सकता हूं। तो अगर आप इस पे देखें तो मेरे पास चार ऑप्शन ये बने। बहुत सीधा सा तरीका है बेटा, ठीक है। फिर से मैं आपको दिखा रहा हूं, वो मेरे पास है। अब मैंने क्या किया, ये जहां एन ब्यूटाइल था यहां पे मैंने सेक ब्यूटाइल लगा दिया, ठीक है। ये सारी चीजें आपको करा चुका हूं, बता चुका हूं सेक ब्यूटाइल कैसे होगा, ओके। और दूसरी साइड फिर से मैं क्या कर सकता हूं भाई, सी फोर एच नाइन लगा सकता हूं ना। सी फोर एच नाइन के चार मेथड हो सकते हैं मेरे पास, तो आप कहेंगे चार हो गए, लेकिन एक चीज का ध्यान रखना, एन ब्यूटाइल के साथ कहीं ना कहीं सेक ब्यूटाइल आया होगा, तो ये तो कॉमन हो गया। इसका मतलब अब मेरे पास फोर ना हो के कितने होंगे, थ्री ऑप्शन। ऐसे आपने परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में भी शायद किया होगा मैथ्स में, ओके। हाँ जी, बिल्कुल वही तरीका है ये। तो फिर इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने एन ब्यूटाइल लगा दिया, तो एन ब्यूटाइल तो लग चुका है, एन ब्यूटाइल तो लग चुका है, ओके सॉरी सॉरी सॉरी। अब कौन सा आएगा, आइसो, आइसो लगा देते हैं, आइसो, आइसो ब्यूटाइल लगा दिया, ठीक है। ओ के साथ फिर से लगेंगे तो चार, लेकिन सेक और एन लग चुके हैं, इसका मतलब कितने ऑप्शन बचे आप, टू ऑप्शन बचे, लग तो सी फोर एच नाइन रहा है। बात समझ में आ रही है बेटा? ये एन ब्यूटाइल के साथ सेक ब्यूटाइल, हाँ ये एन ब्यूटाइल सेक ब्यूटाइल, यहाँ पे sec butyl N butyl common हो जाएगा। अच्छा, फिर आइसोब्यूटाइल के साथ आइसोब्यूटाइल सेक ब्यूटाइल और आइसोब्यूटाइल एन ब्यूटाइल तो हम पहले ही ले चुके हैं, तो अब नहीं लेंगे। अब किसको लेंगे, आइसोब्यूटाइल आइसोब्यूटाइल और आइसोब्यूटाइल टर्शियरी ब्यूटाइल को, ठीक है, ओके। अब हमने यहाँ पे लिया टर्शियरी ब्यूटाइल, फिर हमने ओ ग्रुप लगाया, बहुत बढ़िया। यहाँ पे हम सी फोर एच नाइन लगाएंगे, लेकिन अब किसको लेंगे, केवल एक ही ग्रुप हम ले पाएंगे। क्यों? क्योंकि टर्शियरी के साथ बाकी तीनों तो ऊपर आ चुके हैं ना। यस, तो टोटल आपके पास कितने बन गए, four plus three plus two plus one that is ten. तो टोटल आपके पास टेन स्ट्रक्चर बन गए अगर आपको shifting of alkyl group is not allowed. ये बात समझ में आई?
बिल्कुल, तो एक आपका होमवर्क हो जाएगा, ठीक है, होमवर्क हो जाएगा। चलिए देखिएगा, ये आपका है C five H eleven O C five H eleven, बढ़ गया ना। Okay, shifting not allowed, shifting of alkyl group not allowed. ये आपका होमवर्क थोड़ा बड़ा है, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। सी फाइव एच इलेवन के कितने थे स्ट्रक्चरल बताने, हाँ यहाँ पे लिख लीजिए ओनली स्ट्रक्चर, क्योंकि आइसोमेरिज्म अभी वो स्टीरियो आइसोमेरिज्म अभी पढ़ा नहीं है, तो ओनली स्ट्रक्चरल, ठीक है। तो आपको पता है एट थे ना, सी फाइव एच इलेवन के एट आइसोमर्स बन सकते थे, बिल्कुल। अब एक को फिक्स कीजिएगा, आगे एट आ जाएंगे, फिर दूसरे को फिक्स करेंगे। चलिए होमवर्क क्या करना है यही बता देते हैं आपको। आंसर इसका क्या हो जाएगा, eight plus seven plus six plus five plus four plus three plus two plus one. ये बात समझ में आई? देखो सी फाइव एच इलेवन आपको बताया था एट आइसोमर्स पॉसिबल है, इसीलिए कहा था इनको रटना जरूरी है। देखिए इलेवन कब थे, जब आपने स्टीरियो भी कंसिडर किए, ठीक है। हमने कहा स्ट्रक्चरल तो आठ पॉसिबिलिटी है, एट पॉसिबिलिटी एक साइड की। इसका मतलब अगर यहां पे मैंने फर्स्ट को फिक्स किया तो ओ के साथ यहाँ पे एट लग सकते हैं, तो पहला वाला आ गया एट। अब सेकंड को फिक्स किया तो फिर वापस नहीं जाएंगे ना, सेकंड और फर्स्ट नहीं लग सकते क्योंकि फर्स्ट और सेकंड तो आ चुके हैं हमारे, तो सेकंड ओ और यहाँ पे अब मेरे पास एट में से सेवन ऑप्शन ही होंगे, तो ये सेवन आ गए। नेक्स्ट क्या होगा, थर्ड वाला लगेगा, उसके साथ सिक्स ऑप्शन पॉसिबल है, फिर फाइव, फिर फोर, फिर थ्री। टोटल आप देखेंगे ये आपका कितना आ जाएगा बेटा, हाँ थर्टी सिक्स आ रहा होगा, N N plus one by two. Okay चलिए तो इसको नोट कीजिए, ये इंपॉर्टेंट है। सो नेक्स्ट एग्जांपल है C five H ten O में हमें कार्बोनिल कंपाउंड्स ढूंढने हैं। अब कार्बोनिल कंपाउंड्स ये क्या होते हैं भाई? कार्बोनिल कंपाउंड्स होते हैं सी एच ओ एल्डिहाइड जिन्हें आप कहते हैं, या सी डबल ओ कीटोन जिन्हें आप कहते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। कार्बोनिल कंपाउंड जो है वो आपके एल्डिहाइड या कीटोन्स, ठीक है। अब यहाँ पे आपका आर वन, यहाँ पे आप are to, are three ऐसे कह सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, आप आर वन are to भी कह सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ना उससे, आर आर भी लिख सकते हैं, किसी अलग अलग ढंग से लिखा जाता है, ठीक है। चलिए तो अब सबसे पहले देखते हैं कि एल्डिहाइड हमारे पास कितने बनेंगे। एल्डिहाइड, तो एल्डिहाइड आपको पता है ये टर्मिनल ग्रुप है, बिल्कुल एंड पे आएगा। तो आपने कहा सर एल्डिहाइड ग्रुप का मतलब हमारे पास कंफर्म है कि सी एच ओ तो होगा, तो हम इसमें से पूरे में से सी एच ओ को साइड कर दें। तो हमने कहा सी एच ओ हमने साइड कर दिया, ये तो हमारा ग्रुप हो गया, इसके साथ एल्डिहाइड ग्रुप आ गया, इसके साथ बचा क्या, सी फाइव में से एक सी निकाला तो सी फोर, एच टेन में से एक एच निकाला तो एच नाइन, ठीक है, और ओ हम लिख चुके हैं। अरे ये तो बड़ा आसान हो गया, सी फोर एच नाइन क्या आ गया, ब्यूटाइल आ गया। कितनी तरह से लग सकता है, स्ट्रक्चरल फोर थे और टोटल फाइव थे, ठीक है। तो आपने कहा यहाँ पे लिखा structural four and total five. अब तो रट गया होगा ये, ठीक, ये बहुत जरूरी है बेटा, नहीं तो बाद में क्या होता है पता लगा आप स्टीरियो वाला भूल गए, स्ट्रक्चरल याद किए। अच्छा अभी मैं आपको नहीं कराऊंगा तो आपके दिमाग में अभी बिल्कुल रॉ माइंड है, आपके लिए ये बैठ जाएगा ब्यूटाइल के चार, और फिर जब वो स्टीरियो आएगा फिर आप कहोगे अरे सर पहले आपने कराया, अब आप फिर कंफ्यूज कर रहे हो। तो इसलिए थोड़ा सा अभी लगता है कि अरे सर ये कहाँ से आ रहा है, अब ये तो हमने पढ़ा नहीं है, लेकिन वो बैठ जाएगा दिमाग में, और जैसे ही पढ़ेंगे, अभी पढ़ ही लेना एक दो दिन में, जाना कहाँ से। चलिए अब देखिए जरा बात करते हैं कीटोन की। कीटोन जब हम बनाएंगे तो कीटोन आपको पता है कि सी डबल बॉन्ड ओ और इसके साथ तो दो ग्रुप लगने हैं, आर वन और are to. Please ध्यान रखिएगा R one R two H नहीं हो सकते, मैं लिख देता हूं R one R two, R one and R two H क्यों नहीं हो सकते? हाँ एच क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि जैसे ही इनमें से कोई एक एच हुआ ये सी एच ओ ग्रुप बन जाएगा, एल्डिहाइड बन जाएगा भाई, कीटोन नहीं रहेगा, ठीक है। तो आर वन और are to दोनों के साथ कार्बन का होना जरूरी है। चलिए बहुत बढ़िया। तो अब आपने कहा सर हम इनको कैसे लगा सकते हैं, हमारे पास है कितने कार्बन, फोर है, तो एक आपने कहा सर थ्री एक साइड लगा दिए, थ्री के साथ सी थ्री एच सेवन आ जाएगा और सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे सी एच थ्री आ जाएगा। ये बात समझ में आई? सी ओ के साथ बचा क्या है मेरे पास, सी फोर एच टेन बचा होगा। देखो C five H ten O में से सी ओ निकाला तो सी फोर एच टेन बचा है, बहुत बढ़िया। अब दूसरा तरीका क्या है, C two H five C O C two H five, ऐसे अभी पहले भी किया था।
बिल्कुल सही बात। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, पहले वाले केस में इसमें दो है, यहाँ तो एक ही तरीका है, तो टू तो यहाँ पे आ गए, और यहाँ पे एक ही मेथड है दोनों केस में लगने का, तो वन हो गया। ये बात समझ में आई? तो टोटल आपके पास कितने हो गए, फाइव, टू और वन। टोटल आइसोमर्स अगर आप एल्डिहाइड और कीटोन दोनों को ले रहे हैं तो आपके पास कितने हो गए, एट। अलग अलग कोई पूछे एल्डिहाइड कितने हैं तो वो भी आप बता सकते हैं, एल्डिहाइड में भी स्ट्रक्चरल एल्डिहाइड कितने हैं वो भी बता सकते हैं, फोर हैं। स्ट्रक्चरल एल्डिहाइड फोर हैं, टोटल एल्डिहाइड फाइव हैं, ठीक है, कीटोन थ्री है, और टोटल अगर आप कहें सारे आइसोमर्स कितने हैं तो एट। नोट कीजिए C five H twelve O, ठीक है। अब अगर आप इसमें डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन देखेंगे तो डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन क्या होगी, जीरो आई क्या, चेक कर लो भाई। डबल बॉन्ड ओ जो है वो काम करता नहीं है तो इसको तो हटा ही देंगे, ठीक है ना, मतलब हाँ दिमाग से खाली बस इसको रिमूव कर देना है। और सी फाइव एच ट्वेल्व इसके करस्पॉन्डिंग एल्केन आ गया, फाइव कार्बन पे ट्वेल्व हाइड्रोजन चाहिए होते हैं एल्केन के लिए, ठीक। अच्छा, तो डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन अगर जीरो है इसका मतलब ना तो कोई रिंग होगा ना डबल बॉन्ड होगा, ओ के साथ या तो ये ईथर है या ये अल्कोहल है। अब देखिए मैं क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूं कि अल्कोहल कितने बनेंगे टोटल, अल्कोहल टोटल कितने बनेंगे। हाँ आपको मुझे स्ट्रक्चरल भी बताना है और टोटल भी बताना है। अच्छा ऐसे कर लीजिए, टोटल हम जो है स्ट्रक्चरल और स्टीरियो दोनों मिला के कहते हैं। तो हमने कहा अल्कोहल टोटल और स्ट्रक्चरल कितने, ठीक है। तो मैंने आपको इसका मेथड एक क्वेश्चन अभी पहले कराया था। आप क्या करेंगे, आप कहेंगे अल्कोहल है तो OH निकाल देंगे, आपके पास बचेगा C five H eleven. ये बात समझ में आई? C five H eleven O H ये हमारे पास बच जाएगा। अब C five H eleven में याद है ना कितने स्ट्रक्चरल की अगर आप बात करेंगे तो आप कहेंगे एट थे, और टोटल की अगर आप बात करेंगे तो आप कहेंगे इलेवन है। ये बात समझ में आई? लेकिन अब इस क्वेश्चन में ट्विस्ट लाते हैं, ठीक है। मैंने आपसे कहा कि वन डिग्री अल्कोहल कितने होंगे, टू डिग्री अल्कोहल कितने होंगे और थ्री डिग्री अल्कोहल कितने होंगे। क्वेश्चन पलट गया बेटा, बढ़िया क्वेश्चन बन गया। मैंने आपसे कहा कि one degree alcohol, two degree alcohol और थ्री डिग्री टोटल अल्कोहल तो मैंने तरीका आपको बता दिया था। अब इनको कैसे चेक करेंगे, तो यहां पे देखिएगा वन डिग्री अल्कोहल की जब हम बात करेंगे, अब वन डिग्री अल्कोहल होता क्या था भाई, जो ऐसे कार्बन के साथ अटैच होता था जो वन डिग्री कार्बन है, ओके। इसका मतलब C H two O H group होना कंपल्शन है। वन डिग्री अल्कोहल अगर है तो C H two O H होगा। देखो तभी ये क्या होगा, वन डिग्री अल्कोहल होगा। अच्छा, अब इसके पास क्या लग सकता है भाई? हमारा फॉर्मूला क्या था, C five H eleven O H, इसमें से C H two O H हट चुका तो बचा क्या, C four H nine. C four H nine कितनी तरह से अरेंज हो सकता है? स्ट्रक्चर में फोर और टोटल में फाइव। बात समझ में आई? खेल वही है, खेल वही है, बस आपको यह समझना जरूरी है कि वन डिग्री अल्कोहल मेरा कैसे एडजस्ट होगा। अच्छा चलिए, अब जरा बात करें टू डिग्री अल्कोहल की। अब मेरे ख्याल से आपको थोड़ा सा समझ में आ रहा होगा। टू डिग्री अल्कोहल की अगर हम बात करेंगे तो कौन सा ग्रुप होना जरूरी है? C H O H, C H O H, और यहां पे आपके H नहीं होना चाहिए, यहां आर वन और are to. कुछ बात समझ में आई? आर वन और are to, ठीक है। टू डिग्री अल्कोहल में ये हो सकता ना। तो अब अगर मैं आपसे कहूं ये आर वन are to क्या हो सकता है, अभी कर चुके हम ये पहले। ओके, आपने कहा सर एक साइड हम सी एच थ्री लगा दें, दूसरी साइड हम सी टू एच सेवन लगा दें, हो गया। Sorry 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 C two, अच्छा सी थ्री है ना, सी थ्री है, सॉरी सी थ्री, हाँ सी थ्री एच सेवन एक साइड लगा दें, सी एच थ्री एक साइड लगा दें। अच्छा, और एक और भी तो हो सकता है, एक और भी तो हो सकता है, सी एच ओ एच, यहां पे मैं सी टू एच फाइव लगा दूं, इधर भी सी टू एच फाइव लगा दूं, ठीक है। अब अगर मैंने C two H five C two H five लगाया तो तो मेरे पास केवल एक पॉसिबिलिटी है, लेकिन इस वाले में पॉसिबिलिटी हम्म तो यहां पर बेटा मेरे स्ट्रक्चर जो है वो दो हो जाएंगे। अभी अभी बात की थी C H three H seven दो तरह से लग सकता है। अब इसमें स्टीरियो वाला भी आएगा, तो मैं टोटल आपको लिखा देता हूं क्योंकि ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होगा, कायरल कार्बन आपको ढूंढने पड़ेंगे, तो वो जब आगे करेंगे तब आएगा। टोटल इसमें बेटा फोर आएंगे आप, ये ध्यान रखें। यहाँ पे आप चाहें तो स्टार लगा के लिख दीजिए कि भाई we will discuss it later, ठीक है। तो टू डिग्री टोटल कितने बने, फाइव, और स्ट्रक्चरल कितने बने, थ्री। तो थ्री ऑब्लिक फाइव मैं लिख रहा हूं, ये हमारे पास स्ट्रक्चरल है और ये हमारे पास टोटल। टू डिग्री में ये हुआ, ठीक है। चलिए अब बचा कौन, three degree alcohol. Three degree alcohol मतलब थ्री कार्बन लगने चाहिए। अब क्या होगा भाई, आपने कहा सी ओ एच, ये तो हमारा ग्रुप होगा और इसके साथ तीन कार्बन लगे होंगे, तभी तो ये थ्री डिग्री कार्बन कहलाएगा। चलिए अब कैसे कैसे लगा सकते हैं भाई, टोटल कार्बन है कितने, थ्री, तो यहाँ पे सी एच थ्री, यहाँ पे सी एच थ्री, यहाँ पे सी टू एच फाइव।
आप में से कोई कहे सर इधर उधर कर ले तो बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हो आप, कोई बात नहीं। आप चाहो तो इसको सी टू एच, कोई ऐसा थोड़ी है कि वही है, यहाँ सी टू एच फाइव, लेकिन रहेगा तो सिमिलर ही ना। हाँ, स्ट्रक्चर के हिसाब से तो बिल्कुल सिमिलर रह रहा है, तो मैं एक ले ले रहा हूँ। ओके, ये आ गया। अच्छा, इसमें सी एच थ्री के अटैच होने का एक मेथड है, इसके अटैच होने का भी एक ही मेथड है, इसके अटैच होने का भी एक ही मेथड है, तो मेरे पास यहाँ पे कितने बनेंगे, एक ही तरीका है, सब एक ही तरह से लग सकते हैं बिल्कुल। चलिए बढ़िया हो गया, तीन मत कर देना उसे, one plus one plus one, एक ही तरीका है, ठीक है। ओके, तो अब जरा देखें हमारे पास क्या क्या हो गया। अगर हम टोटल स्ट्रक्चर देखें तो five plus five plus one आए, अरे इलेवन ही तो आए थे, जरा देखो। जब हमसे टोटल अल्कोहल पूछा तो, तो बड़ा आसान था। अब यार इसको रट लेना, कहां तक बार बार करते रहोगे, इनको रट लेना, मतलब रट क्या लेना, चार बार प्रैक्टिस करोगे अपने आप रट जाएंगे, ठीक है। और अगर आप देखें यहाँ पे स्ट्रक्चर में तो four one degree, three two degree और वन जो आपका आया था वो थ्री डिग्री आया था, टोटल आपके एट आए थे। बात समझ में आ रही है? तो ये आपके हो गए वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री एल्कोहल बनाने के तरीके। अगर मैंने क्वेश्चन को थोड़ा सा टेस्ट किया कि आपसे स्पेशली पूछ लिया तो ये थोड़ा बड़ा क्वेश्चन बन गया। अदरवाइज अगर आपसे C five H twelve O का पूछा तो आप सीधे सीधे कह सकते हैं स्ट्रक्चरल आइसोमर्स एट होंगे और टोटल आइसोमर्स आपके इलेवन होंगे। अब बेटा C five H ten O two, इसमें आपको बताना है कि कार्बोक्सिलिक एसिड आइसोमर्स कितने होंगे, ठीक है, ओनली स्ट्रक्चरल आपको बताना है। तो अब देखिए ये क्वेश्चंस का तरीका मैंने आपको क्या बताया, सबसे पहले आप ग्रुप ढूंढिए। जैसे ही आपने कहा कार्बोक्सिलिक एसिड, तो आपने कहा सर कार्बोक्सिलिक एसिड मतलब सी ओ ओ एच, ये ग्रुप तो होना ही होना। ओके, तो सबसे पहले इसको सेपरेट करते हैं, तो सी ओ ओ एच ग्रुप को आप इसमें से माइनस कर देंगे, तो आपके पास बचेगा क्या, आपके पास बचा सी फोर एच नाइन। ऐसे ही तो ग्रुप बना होगा, और ये ग्रुप क्या है, टर्मिनल ग्रुप है, आखिरी में लग रहा होगा, तो इसका मतलब दूसरी साइड तो कुछ लगना नहीं है, यहां क्या लगना है, केवल सी फोर एच नाइन। कुछ बात समझ में आई? और सी फोर एच नाइन के आपको पता है स्ट्रक्चरल आइसोमर्स कितने होते हैं, फोर होते हैं। हाँ, अगर मैं आपसे पूछता बाकी भी तो वो भी आप बता सकते हैं, लेकिन हाँ अभी नहीं, अभी नहीं। तो यहां पे आपने कहा कि फोर स्ट्रक्चरल होंगे, फोर स्ट्रक्चरल आइसोमर्स होंगे, ठीक है। अब आप बना के चेक कर लो भाई, मैंने आपको नंबर बताए, आप चाहो तो आप बना के चेक कर लो, वो भी क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो एक तो आपके पास ये हो गया, ठीक है। अच्छा, दूसरा इसी पे इसी पे एक और क्वेश्चन भी बन सकता है, देखिएगा इस पे क्या बन सकता है। अगर आपसे कह दिया जाए एस्टर, एस्टर याद है? हम्म, तो एस्टर आपका होता था अगर R one C double bond O R two, इस तरह से ये आपका। अब एक चीज का ध्यान फिर से, आर वन और are to कौन H हो सकता है कौन नहीं हो सकता है। अच्छा, एक एक और इंटरेस्टिंग चीज जिसमें जो है कई बार बड़ा कंफ्यूजन होता है, देखिएगा क्या, अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं R two C O O R one, reverse कर दिया मैंने, है ना। अगर मैंने इसे रिवर्स कर दिया तो ये चेंज हो गया ना, समझ में आया? तो आर वन और are to को मैंने चेंज कर दिया तो आप रिवर्स कर सकते हैं, ये डिफरेंट हैं दोनों, ये दोनों डिफरेंट बनेंगे एस्टर में, ये चीज ध्यान रखिए। लेकिन एक चीज जो इसमें भूलते हैं वो क्या है बेटा, ऐसा हो सकता है कि आर वन आपका H हो जाए। हाँ, मैं इसको ऐसे लिख दूं, R one may be H, R one may be H, H हो सकता है, कार्बन भी हो सकता है, H भी हो सकता है, लेकिन अगर ये H हो गया तो इसको इन्वर्ट मत करना। क्यों? अरे अगर इसको इन्वर्ट कर दिया तो सेकंड वाले केस में ये एसिड बन जाएगा, फिर ये एस्टर नहीं रहेगा। देख रहे हैं आप, जैसे जैसे स्टेप ऊपर चलते चलेंगे कंफ्यूजन बढ़ता जाएगा। लेकिन कंफ्यूजन है नहीं रियलिटी में, अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है तो बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होगा। आपको पता है कि यहां पे मुझे ध्यान रखना है कि मेरा भाई एल्काइल ग्रुप लगेगा, वो H possible है कि नहीं है। हाँ, अब H दे के देख लीजिए यार, एस्टर ही रह रहा है तो कोई परेशानी नहीं। अब अगर मैंने इसको ऐसे लिखा H C O O C H three, मान लो ऐसे लिखा, एक बता रहा हूं, ठीक है, तो ये क्या है भाई, एसिड और एल्कोहल से मिलके, हाँ इसको आगे पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ में पढ़ेंगे इनको डिटेल में, लेकिन अभी तो यहाँ पे क्वेश्चन तो हमें समझने ही पड़ेंगे ना। हाँ, तो एसिड, ये देखिए ये एसिड था और C H three O H, C H three O H alcohol था, मैं दिखा देता हूं आपको। आर वन सी, ओ हो हो हो, सी कहां चला गया मेरा, double bond O O H, और इधर मैं लिख रहा हूं are to O H. ये बात समझ में आई? इसमें से अगर मैं वाटर निकाल दूं, ठीक है, अब कैसे होगा वो सब वहां पे सीखेंगे, लेकिन अभी जो है ये क्या बन जाएगा, R one C double bond O O R two, ये बना। ओके, तो यहां पर आर वन एच हो सकता है, लेकिन are to H नहीं हो सकता। ये बात समझ में आई? क्योंकि are to के H होते ही ये आपका वाटर हो जाएगा, एल्कोहल नहीं रहेगा।
क्लियर है? अच्छा चलिए चलिए चलिए, तो अब हम क्या बात कर रहे थे, हमारे पास बिल्कुल एस्टर हम बना रहे थे, तो हमने लिखा सी ओ ओ, ये हमने बना दिया, ये हमारा ग्रुप आ गया। और इधर हमें क्या लगाना है ध्यान रखिएगा, पहले हम लगाएंगे H और फिर इधर हम लगाएंगे सी फोर एच नाइन। पहला ये ऑप्शन हो गया, ठीक है। जनरली इसे भूलते हैं लोग, स्टूडेंट्स जो मैं हाँ बताता हूं जब, तो इसको भूलते हैं जनरल। तो यहां पर फोर ऑप्शंस आपके हो गए, ठीक है, फोर आइसोमर्स यहां से बन जाएंगे। स्ट्रक्चरल की बात करें, केवल स्ट्रक्चरल की बात कर रहे हैं। ओके, अब देखिएगा जरा बी ऑप्शन में, बी ऑप्शन में क्या कर सकते हैं हम भाई, फर्स्ट वाले को सी एच थ्री कर लें, यहाँ पे C double bond O O, यहाँ पे हम सी थ्री एच सेवन लगा लें, ठीक। अब आप कहेंगे सी थ्री एच सेवन ये तो एक ही तरह से कनेक्ट हो सकता है, C three H seven two तरह टाइप से कनेक्ट हो सकता है, तो भाई एक बार सी थ्री एच सेवन का आइसो वाला सेंटर वाला और एक बार कॉर्नर वाला, ठीक है, ये बात समझ में आ रही। चलिए बहुत बढ़िया। आप देखें सी सी ऑप्शन में हम कहेंगे भाई एक साइड हमने सी टू एच फाइव लगा दिया, C double bond O O, फिर हमने दूसरी साइड भी सी टू एच फाइव लगा दिया। क्लियर है? चेक कर लो भाई, ठीक है। चलिए अब क्या होगा, जब हमने इसको लगाया तो अब आपको पता है कि सी टू एच फाइव को आप डिफरेंट वे में कनेक्ट नहीं कर सकते, तो एक ही तरह से कनेक्ट कर पाएंगे, तो दोनों साइड एक ही तरह से कनेक्ट होगा, एक ही आपका स्ट्रक्चर आएगा। Very good. अब कौन बचा लास्ट? अब आपने कहा भाई C three H seven C double bond O O और यहां पे आपने किया सी एच थ्री, ऐसे लिख सकता हूं। ओके, यहां पे कितने आ जाएंगे आपके? टू। आपने कहा टू, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, टू है, ठीक है। हाँ, अब कई बार करते क्या है, बोले सर लिख के चेक करना पड़ेगा बेटा, शुरुआत में तो बहुत प्रैक्टिस चाहिए इसकी। आपने कहा सर यहाँ पे मैंने सी फोर एच नाइन लगाया, यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ लगाया और यहाँ पे एच कर दिया, ये गड़बड़ हो गई। खट से आपने लिख तो वहां पे फोड़ दिया, लेकिन भाई ये तो हमारा एसिड है, ये एस्टर का है, ठीक है, तो इसको मत लिख देना, इसको हम यहाँ से गायब कर देते हैं। ये सिर्फ इसलिए लिखाया था, आप कॉपी में मत नोट करना, ये मैंने इसलिए लिखाया था जिससे आप गलती ना करो। ओके, तो ये हमारा डिलीट हो चुका है। तो अब टोटल हमारे पास कितने हो गए? नाइन टोटल हमारे पास, और मतलब ये स्ट्रक्चरल है, ध्यान रखिएगा, हाँ, केवल स्ट्रक्चरल की बात हमने कही थी, ठीक है। तो कोई डाउट मन में आ रहा हो तो बिल्कुल पूछें।
अब बेटा यहाँ पे आपको दिया हुआ है C seven H eight O. सबसे पहले तो मुझे ये बता दो कि डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन क्या है, डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट जिसे हमने कहा था वो क्या है। ठीक, तो मेथड क्या था, आप चाहो तो फॉर्मूला। दूसरा तरीका क्या है कि डबल बॉन्ड वाले को हटा दो, डबल बॉन्ड वाले को उड़ा दो, क्योंकि इसका कोई रोल होता ही नहीं। अब ये क्या बना, सी सेवन एच एट, ठीक है, और सी सेवन के करस्पॉन्डिंग अगर आप देखेंगे तो वो आपका हो जाएगा सी सेवन एच सिक्सटीन। इसका मतलब एट एच की डेफिशिएंसी टू से डिवाइड किया, आंसर आ गया फोर। तो डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट इसका फोर है। ओके, हाँ, तो अब ये क्वेश्चन जब आपको मिलेगा तो चलिए मैं इसको अभी यहां से रिमूव कर दूं, नोट कर लिया होगा आपने। हाँ, आपको अगर कुछ नहीं दिया तो आप यहां से चेक कर सकते हैं कि भाई इसमें क्या क्या होगा, बट अभी मैं आपसे क्लियरली कह दे रहा हूं कि इसमें मेरे पास बेंजीनॉइड आइसोमर्स आपको बताने, ठीक है। अब बेंजीनॉइड मतलब बेंजीन रिंग होनी चाहिए, और जैसे ही आपने कहा बेंजीन रिंग, बेंजीन रिंग का मतलब कितने, four, four double bond equivalent आ गए आपके, आया समझ में? तो इसका मतलब फोर डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट आपने लगा दिए बेंजीन रिंग। बेंजीन रिंग क्या होती है, सी सिक्स एच फाइव। बचा क्या, बचा क्या, एक सी बचा है, थ्री एच बचे हैं और ओ एच बचा है। ओके, अब अब ओ सॉरी ओ एच नहीं बचा, ओ बचा हुआ है। हाँ, अब यहाँ पे जरा सी कई बार कंफ्यूजन हो जाता ना, बोले sir O double bond, O double bond नहीं हो सकता था, ठीक है। तो अब देखो क्या होगा, ये आपका सी सिक्स एच फोर होगा और ये ओ एच होगा, ये थोड़ा सा ध्यान रखना, मैं बता देता हूं मैं बता देता हूं। ये देखिए हमने एक रिंग बनाई, इस रिंग की अगर आप बात करेंगे तो ये है सी सिक्स एच सिक्स, ठीक। अब अगर मैं इसमें कुछ अटैच करूंगा तो एक हाइड्रोजन हटेगा, और यहाँ पे हाइड्रोजन था ना, कार्बन के साथ एक हाइड्रोजन लगा हुआ था, दिखा देता हूं मैं आपको, ये H ऐसे लगा हुआ था, ये H हटेगा और इसकी जगह कोई ना कोई ग्रुप आएगा, ये सी एच थ्री आया, ये बात समझ में आई। अब सी एच थ्री आने के लिए ये H हट गया, ठीक है, ओके। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं C six H six C H two और O H, sorry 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 O, ठीक है। कंफ्यूजन क्या होता है कि O से ये नहीं समझ में आता कि ये O H है कि नहीं, तो इसलिए यहां पे ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। कई बार स्टूडेंट्स को इसमें मुश्किल होती है, बेंजीन रिंग लगाते हैं, सी सिक्स एच फाइव कर दिया, बोले सर बेंजाइल बन गया, हाँ फिनाइल होता वो, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो एक H निकाल के, लेकिन एक H नहीं, यहाँ पे आप दो ग्रुप लगा रहे हो, तो दो ग्रुप अब क्या होगा, देखिए एक मैं यहां लगा दे रहा हूं, एक मैं यहां पे लगा दे रहा हूं O H। अब जरा इसको काउंट करो भाई, यहां पे भी आपका इस पोजीशन पे H नहीं है, इस पोजीशन पे भी H नहीं है, यहां से दोनों H हट चुके हैं। ये बात समझ में आ रही है? नहीं, ओके कोई बात नहीं। ये देखो, हाँ जी, कहीं पे भी लगा दो, कहीं पे भी लगा दो, ये लो सी एच थ्री लगाओ और यहाँ पे O H लगाओ। जिस जगह पे आप इस कार्बन को देखो जहां सी एच थ्री लगा हुआ है, रेड कलर से मैंने बनाया, इसकी फोर की फोर वैलेंसी कंप्लीट हो चुकी है, तो कहां से H होगा? ठीक है, अब ब्लू वाले कार्बन को देखना, ये ब्लू वाले को देखना, थ्री तो रिंग में है और एक O H और अटैच हो गया, तो इसके पास भी कहीं H लगने की गुंजाइश बची नहीं ना, तो इसका H, इसलिए ये यहाँ पे H है, यहाँ H है, यहाँ H है, यहाँ H है, तो ये C six H four ये हुआ। रिंग जो है आपका वो यहाँ पे C six H four हो गया, ये आपका सी एच थ्री और ये आपका O H। अब जरा काउंट करके देखो, C seven H eight O बन गया। ओके, अब अभी कहानी खत्म नहीं है, अभी कहानी खत्म नहीं है, अभी तो हमने सिर्फ आपको बताया कि क्या क्या है, क्या क्या लग सकता है। ठीक है, तो चला देखते हैं अब हमारे पास है क्या। एक तो हमारे पास ये रिंग हो गई, इसमें हमें क्या लगाना है, एक हमें सी एच थ्री लगाना है और एक हमें O H लगाना है। कितनी तरह से लगा सकते हैं भाई? हमारे पास हमें पता है पोजीशंस जो होती है ऑर्थो, मेटा और पैरा। तो मान लीजिए मैंने यहाँ सी एच थ्री लगाया, यहाँ पे O H लगाया, एक तो ये कंडीशन है, दूसरा मैं O H को यहाँ लगा दूं और तीसरा मैं O H को इधर लगा दूं। ये बात समझ में आ रही है? आप रिवर्स भी कर सकते हो आप। हाँ, कोई मुझसे अगर ये कहे कि सर हमने रिंग बनाया, ये रिंग बनाया, इसमें हमने O H पहले लगा दिया, अब मैंने सी एच थ्री लगाने की एक पोजीशन ये हो गई, दूसरी पोजीशन ये हो गई और तीसरी पोजीशन ये हो गई। ठीक है, तो आपके पास टोटल थ्री स्ट्रक्चर्स पॉसिबल हैं, थ्री आइसोमर्स पॉसिबल हैं, ऑर्थो, मेटा एंड पैरा। ठीक है, हाँ दूसरी साइड मत लगा देना, जगह तो वो भी है, लेकिन अगर आपने ये O H यहाँ लगा दिया तो ये और ये तो सेम हो गए ना, तो इनमें से एक ही को तो काउंट करोगे। हाँ, पैरा की तो सिंगल आएगी, लेकिन ऑर्थो और मेटा की दो दो पोजीशन आएंगी, लेकिन वो है तो सेम। कुछ बात समझ में आई? अच्छा, अभी तो ये हुआ, लेकिन गलती क्या होती है, देखिए थ्री स्ट्रक्चर अभी बने, अभी एक और कहानी हो सकती है, वो क्या है, इस रिंग पे यहां पे मैंने लगा दिया C H two O H, क्या मैं ऐसे नहीं लगा सकता?
लग सकता है ना, जरूरी थोड़ी है कि OH को मैं रिंग पे, ऐसा तो मुझे कुछ कहा नहीं है, OH को रिंग पे ही लगाऊं। तो एक स्ट्रक्चर मेरे पास यहां पे भी पॉसिबल हो गया। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, अभी कहानी खत्म नहीं हुई है। ओके, मैंने आपसे कहा था सी सिक्स एच फाइव के साथ हमारे पास आ रहा था सी एच थ्री और O, ऐसे आया था ना, याद आया? अब देखो, अगर मैं यहां पे O लगाऊं तो एक वैलेंसी इधर आएगी, यहां पे सी एच थ्री लगा देता हूं, तो एक कंडीशन ये भी आ गई, ठीक है। तो टोटल कितने स्ट्रक्चर बन गए? हाँ, सारे अल्कोहल नहीं है, ध्यान रखिएगा, अल्कोहल मतलब फिनॉल, ठीक है। हाँ, फिनॉल हमारे पास थ्री आए हैं, जिसपे बेंजीन रिंग पे OH लगा हुआ है वो तीन है। अरे तीन के समझ में आ गए? हाँ, ये तीनों साथ नहीं लगे बेटा, एक या तो ऑर्थो पोजीशन पे है या मेटा पोजीशन पे है या पैरा पोजीशन पे। ओके, ये देख लीजिए, ये एक केस हो गया, ठीक है। दूसरा केस क्या होगा? दूसरे केस में चलिए मैं ऐसे दिखा दूं आपको। ओके, या तो मैं OH यहां पे लगा दूं, सी एच थ्री यहां लगा दूं, ये एक हो गया, एक आइसोमर बन गया। ओके, अब मैंने इसको हटाया यहां से, इसको मैंने यहां लगा दिया, ये दूसरा बन गया। बात समझ में आई? ओके, फिर इसको भी रिमूव किया, थर्ड बन गया। क्लियर है? ओके, तो टोटल कितने हो गए आपके पास? फाइव। ओके, एक और देख लेते हैं बेंजीनोइड आइसोमर्स पे C six H four C L two, C six H four C L two, ये आसान है रिलेटिवली। मान लीजिए मेरे पास एक रिंग मैंने ले ली, ये मैंने ऐसे दिखा दिया, तो ये तो अभी सी सिक्स एच फाइव है। अब जब मैं इसमें कुछ अटैच करूंगा, जैसे अगर मैंने इस पे सी एच थ्री, मान लीजिए सी एच थ्री जैसे मैं अटैच कर रहा था, तो मैं क्या कर रहा था, एक एच हटा रहा, ठीक है, याद रखिएगा। तो अब यहाँ पे मेरे पास H तो है नहीं, मेरे पास कौन है, Cl है। तो यहाँ पे मैंने एक Cl लगाया और यहाँ पे मैंने एक Cl लगाया। ध्यान रखिएगा ये जो मेरी रिंग है ये सी सिक्स एच फोर हो गई होगी ऑटोमेटिकली, क्योंकि दो H remove हो चुके हैं और दोनों H हटा के मैंने Cl लगाया हुआ है। ये बात समझ में आई? तो सी सिक्स एच फोर मैंने दिखा दिया। अब मैं कैसे लगा सकता हूँ Cl Cl को, एक तो ये वाली पोजीशन पे, दूसरा मैं आपको डिफरेंट कलर से दिखा दूं, एक Cl मैंने यहाँ रहा, एक Cl यहाँ रखा, यानी ये मेटा पोजीशन पे आ गया। और फिर इसको चेंज कर देते हैं, एक Cl को मैं टॉप पे रहने दूं और एक को यहाँ लगा दूं, ठीक है। तो इसके आपके पास थ्री स्ट्रक्चर हो गए, कौन कौन से, ऑर्थो, मेटा और पैरा पे, ठीक है। ये डाइक्लोराइड है, बिल्कुल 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 ठीक। तो ये आसान सा था। अब इसमें ट्विस्ट लाते हैं, देखिएगा ट्विस्ट कैसे। मैंने आपसे कहा C six H three C L two और साथ में बी आर। हाँ बिल्कुल पहले वाला बना लीजिए, बिल्कुल बना लीजिए। तो C six H three C L two B R की हम बात कर रहे थे। अब फिर से हमें पता है कि यहाँ पे अगर आप डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट कैलकुलेट करेंगे तो आपका फोर आ जाएगा। हाँ, डी ओ यू आपका जो है वो फोर आ जाएगा, डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन आपकी फोर आ जाएगी। फोर से आपको पता चल गया भाई हमारे पास एक बेंजीन रिंग है, ठीक। तो अब आपसे यहाँ पे मैं पहले ही क्लियर कर दिया मैंने आपको कि अभी हम बात कर रहे हैं बेंजीनोइड रिंग या बेंजीनोइड आइसोमर्स की, ओके। तो एक बेंजीन रिंग तो है ही हमारे पास, तो इसको हमने इस वे में बना दिया। अब देखिए क्या होगा, हमारे पास पहली पॉसिबिलिटी ये है कि भाई मान लीजिए मैंने Cl और Cl को इस वे में लगा दिया, ओके। अब मैं Br कहां कहां लगा सकता हूं, कंफ्यूजन होता है, ध्यान रखिएगा। अगर मैं यहां पे Br लगा रहा हूं और मैं यहां पे लगा रहा हूं तो ये दोनों सेम हो गए, रेड कलर से जो बनाया, ठीक है। तो इनको दो नहीं काउंट करेंगे, इनको वन काउंट करेंगे। उसके बाद मैंने Br के लगने की पोजीशन एक ये हो गई, या मैं यहां लगाऊं, ये दोनों सेम है। कैसे? Cl से पोजीशन चेक कर लो ना, देखो देखो देखो, पहले वाले कार्बन क्लोरीन से दो पोजीशन के डिस्टेंस पर है और इससे one two three fourth position पे, क्लियर है? या अपने को काउंट करोगे तो फिफ्थ हो जाएगा, बिल्कुल। अब दूसरे वाले को देखो, इधर से वन पे है, ठीक है, और इधर से आओगे तो वन टू थ्री फोर्थ पे आ जाएगा। बात समझ में आ रही है? ये मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा, ओके। तो Br के अगर Cl Cl को हमने फिक्स कर दिया तो Br लगने की कितनी पोजीशन हो गई हमारी? टू। वेरी गुड, टू तरह से आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं Br को, और ये हमने टू लगा दिया। कोई डाउट तो नहीं है? अच्छा चलिए अब जरा देखें, मान लीजिए मैंने आपसे कहा कि सी एल सी एल मेरे जो है वो थोड़ी डिफरेंट पोजीशन कर दे, यहाँ पे लगे हुए हैं। हाँ अब बताइए, अब बी आर कहाँ लग सकता है? भाई आप चाहो तो बी आर यहां लगा लो, ओके। हाँ, ऐसी कोई सिमिलर पोजीशन और होगी इसके साथ मैच करने वाली कोई नहीं होगी। दूसरी पोजीशन मैंने यहां लगा दी, क्लियर है? लेकिन इस पोजीशन के साथ मैच करती हुई ये हो जाएगी। देखिए दोनों क्लोरीन से वन के डिस्टेंस पर है ये, तो ये सेम होगी तो एक ही काउंट होगा, ओके। और एक और जगह देख लेते हैं, चलिए ग्रीन कलर से यहां पे लगा सकता हूं, ओके। तो इसमें हमारे पास थ्री स्ट्रक्चर्स पॉसिबल हैं। वेरी गुड वेरी गुड, और बिल्कुल बिल्कुल सही चल रहे हैं, बिल्कुल सही चल रहे हैं आप। अब क्या होगा, अब मेरे पास पॉसिबिलिटी है कि मैं Cl और Cl ऐसे लगा दूं। अब आपको बताना है कि कितने स्ट्रक्चर पॉसिबल हैं Br को मैं कहां कहां पे लगा सकता हूं। वन टू थ्री फोर, कितने स्ट्रक्चर पॉसिबल। चलिए एक हम आपको दिखा देते हैं, हम यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। अच्छा अगर मैंने, ओके अभी मैं डिफरेंट कलर से आपको दिखा रहा हूं, यहां लगाई तो ये सेम है या डिफरेंट है? भाई आपने कहा यहां से वन का डिस्टेंस, यहां से टू का डिस्टेंस, ग्रीन वाले को देखो, ग्रीन वाले को देखो, यहां से टू का डिस्टेंस, यहां से वन का डिस्टेंस, अरे एक ही तो है, समझ में आया? बिल्कुल। तो ये दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, तो ये दो ना लेके आप एक ही लेंगे, क्लियर है? बिल्कुल सही। अब आपने कहा सर ये दोनों तो सेम हो गए, अच्छा अगर यहां पे लगाऊं तो भी तो सेम है और इधर लगाऊं तब भी सेम है, तो दिखने को तो ये फोर दिख रहे थे लेकिन एक्चुअल में ये एक ही स्ट्रक्चर काउंट होगा क्योंकि सारे तो सेम है। तो टोटल मेरे पास कितने आ गए बेटा, टू थ्री और वन, that is six structures. तो ये मुश्किल हो जाती है जब आप इनको बना, कई बार आपको लगता है वो उस समय क्लिक कर गया तो कर गया वाली चीज है, इसलिए इनकी प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। मैंने सारे टाइप के आपको कवर कर लिए। हाँ ये बात समझ में आ रही है। चलिए एक और देख लेते हैं, सबसे टेढ़ा वाला इसका और देख लेते हैं। अब मैंने आपसे कहा कि फिर से हमारे पास C six H three C L B R I ये लो, देखो इसमें क्या होगा, बेंजीनॉइड आइसोमर्स, हाँ बेंजीनॉइड आइसोमर्स, ये कितने बनेंगे एक बार कोशिश कीजिए जरा, देखिए कितने बनते हैं।
ओके, पहला केस ले रहे हैं जब हमने Cl और Br को एडजेसेंट पोजीशन दे दी है, ठीक है, अगल बगल वाली पोजीशन दे दी है Cl और Br को। अब आप कह रहे हैं कि आई कहाँ कहाँ लगा सकते हैं, तो कईयों के दिमाग में आ रहा होगा सर यहाँ लगा सकते हैं और यहाँ लगा सकते हैं, दो ही पोजीशन हो सकती है। अब बेटा ये दोनों Cl नहीं है, एक Cl है एक Br है। तो अगर आप देखेंगे तो आपके पास ये फोर की फोर पोजीशन डिफरेंट है। मैं आपको दिखा देता हूं, ये वाले कार्बन की अगर आप बात करेंगे तो ये कार्बन Cl से एक डिस्टेंस पर है, ये वाला टू डिस्टेंस पर है, ये थ्री पे है, ये फोर पे है। और अगर आप इधर से घूम के चलेंगे तो Br से वन टू थ्री फोर पे है, Cl से नहीं। तो ये सब के सब अलग अलग पोजीशंस हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये आपकी फोर पोजीशंस हो गई या फोर आइसोमर्स आपके बन जाएंगे आई लगने के बाद। आप इन चारों पोजीशन में से कहीं पे भी आई लगा सकते हैं। ये बात समझ में आई? चलिए अब नेक्स्ट केस देखते हैं। अब मैंने Cl और Br को फिर से फिक्स किया, लेकिन हाँ ऑल्टरनेट पोजीशन पे, ठीक है। अब आई कहां कहां लग सकता है, बहुत ध्यान से, यहां पे लग सकता है, नहीं लग तो चारों जगह सकता है, मतलब कौन सी सिमिलर होगी कौन सी सिमिलर नहीं होगी, ये वाली चीज है, ठीक है। ये तो बिल्कुल अलग है, ऐसी पोजीशन कहीं और नहीं दिख रही। ये पोजीशन देखिए, ये Cl से वन के डिस्टेंस पर है और Br से वन टू थ्री बॉन्ड के डिस्टेंस पर है। हाँ उसमें दो सिग्मा, तीन सिग्मा और एक पाई बॉन्ड है, ठीक है, ठीक है। ऐसी कोई पोजीशन कहीं और नहीं आएगी। इसी तरह से ये वाली पोजीशन को अगर आप देखेंगे तो क्लोरीन से दो और ब्रोमीन से दो पोजीशन पे, ऐसी कोई और पोजीशन है ही नहीं इसमें। और ये भी बिल्कुल यूनिक पोजीशन है। तो सारी पोजीशन आपकी यूनिक हो गई, यानी आपके पास फोर यहाँ पे भी बनेंगे। ओके, अब देखिएगा जरा, अब क्या किया हमने, Cl, हाँ आप Cl और I को लेके भी कर सकते हो, Br को बाद में लगा दो, आप Br I लेके कर दो, Cl को बाद में लगा दो, सबसे एक ही आंसर आएगा। वो पोजीशन तो उनकी फिक्स हो जाएगी ना। आप एक काम करके देखिएगा कि जब आप आ, अच्छा जितने आपसे बन रहे हैं आप उन्हें बनाओ, C L B R I अलग अलग ढंग से, ठीक है। उसके बाद आप उसका आई यू पी ए सी नेम लिख के देख लो, ठीक है, ये तो सिखाया हुआ है। आई यू पी ए सी नेम लिख के देखना, अगर सेम आ गया, आई यू पी ए सी name same आ गया, इसका मतलब वो आइसोमर नहीं है, ठीक है, स्ट्रक्चरल तो नहीं है ना। हाँ बिल्कुल ठीक बात है। चलो अच्छा, अब मैंने क्या किया कि यहाँ पे मैंने बी आर लगा दिया। अब देखो जरा किन किन पोजीशंस पे मैं लगा सकता हूँ। तो एक पोजीशन ये है, ठीक है, लेकिन अब अगर मैं कहूंगा ये वाली पोजीशन को तो ये सेम हो जाएगी, दो पोजीशन देखो, क्लोरीन से वन डिस्टेंस, ये वन डिस्टेंस, ब्रोमीन से टू डिस्टेंस, टू डिस्टेंस। समझ में आया? ये दोनों पोजीशन आइडेंटिकल हैं, तो इनमें से आप टू काउंट ना करके इनको वन काउंट करेंगे। ओके, और फिर इसी तरह से ये वाली पोजीशन, तो इस केस में आपके पास टू आएंगे। तो टोटल आपके पास टेन आइसोमर्स बनेंगे। फोर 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 वाले ऑर्थो पोजीशन पे जब क्लोरीन और ब्रोमीन लगे हुए हैं, फिर मेटा पे क्लोरीन ब्रोमीन लगे हुए हैं, फिर हाँ पैरा पोजीशंस पे, बिल्कुल सही बात बेटा। अगर हम नेक्स्ट एग्जांपल देख रहे हैं सी फाइव एच टेन जो है हमारे पास, सबसे पहले इसमें आप मुझे ये बताइए कि डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन क्या है। डी ओ यू या डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट भी आप कह सकते हैं, दोनों ही नाम होते हैं। तो डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट कितना है इसका? सी फाइव एच टेन सबसे आसान क्वेश्चन है। सी फाइव फाइव कार्बन के करस्पॉन्डिंग जो एल्केन होगा वो सी फाइव एच ट्वेल्व होगा, तो डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन आप कह सकते हैं वन होगा, टू हाइड्रोजन की डेफिशिएंसी है। ओके, अब अब बहुत ध्यान से, डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन वन का मतलब या तो आपके पास एक डबल बॉन्ड होगा, ऐसा भी हो सकता है आपके पास एक रिंग आ जाए, इन दोनों में से कुछ भी हो सकता है, दोनों नहीं होंगे, दोनों के लिए आपको डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट टू चाहिए था, ठीक है, दोनों होने के लिए बिल्कुल। तो अब आपके पास साइक्लिक स्ट्रक्चर भी है और एसाइक्लिक भी है। तो मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि आपको बताना है टोटल साइक्लिक एंड एसाइक्लिक, अलग अलग निकालेंगे फिर टोटल कर देंगे, ठीक है। हाँ, यहाँ पे आपको स्ट्रक्चरल देखने हैं, हाँ स्ट्रक्चरल देखने हैं, स्टीरियो वाले नहीं देखने, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले इसमें हमारे पास दो चीजें हो सकती हैं, तो पहले हम शुरुआत करते हैं डबल बॉन्ड से। जरा देखिएगा कि इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे। डबल बॉन्ड हमारे पास है, तो मैं क्या करूं, फाइव कार्बन है, फाइव कार्बन मैंने ऐसे लगा दी, ठीक, फाइव कार्बन लग गए। अब डबल बॉन्ड में कहां कहां लगा सकता हूं, कोई पाई बॉन्ड आएगा ना, डबल बॉन्ड मतलब पाई बॉन्ड, तो सिग्मा बॉन्ड तो सारे मैंने दिखा दिया, अब वो जो डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन है उसको अटैच करना है, तो वो मैं कहां कहां लगा सकता हूँ। भाई मैं यहां लगा दिया और मैंने यहां लगा दिया, ठीक है, दो पोजीशन पे। चलिए इसको ऐसे दिखा देते हैं डिफरेंट कलर से, दो पोजीशन। हाँ, आप कहोगे सर आगे भी तो लगा सकते हैं, बिल्कुल लगा सकते हैं, लेकिन अगर आपने यहाँ पे लगाया तो इसका नाम सेम हो जाएगा, रेड वाले दोनों सेम है, रेड वाला सेम है। बात समझ में आई? हाँ, एक कॉर्नर से पोजीशन उसकी देखिए ना, वन और टू कार्बन के बीच में है। इसी तरह से ग्रीन वाला सेम हो गया, ये भी सेम हो गया। तो इसको आप कितना काउंट करेंगे? इसको आप काउंट करेंगे टू। कुछ बात समझ में आई?
चलिए, तो ये, लेकिन अभी कहानी खत्म थोड़ी है, अभी तो ये पांचों कार्बन को अगर लाइन से लगाया था ना। <laughs> ओके, अब अगली पॉसिबिलिटी क्या है भाई, मैं फोर कार्बन लगा लूं और एक कार्बन को पोजीशन डिफरेंट दे दूं। चलिए ये कर लिया मैंने, अब यहां दूं या इसके बगल में दूं, बात एक ही। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलिए अब डबल बॉन्ड कहां कहां लग सकता है, देखिएगा बेटा, आप यहां लगा सकते हो, लेकिन ये वाली पोजीशन सेम हो जाएगी क्योंकि दो कार्बन सेम है। ये बात समझ में आई? हाँ, तो ये one two one two position पे हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये वाला डिफरेंट है, सेकंड पोजीशन ये हो सकती है और एक और पोजीशन हो सकती है। ये देखिएगा, ये भी तो अलग हो गया बिल्कुल। तो आपके पास थ्री पोजीशन हो गई डबल बॉन्ड लगाने की, तो थ्री यहां पे आया। ओके, अच्छा और क्या बन सकता है, सी फाइव है, तो सी फाइव ऐसे भी तो कार्बन लग सकते हैं। अब मुझे बताओ इसमें कितनी पॉसिबिलिटी है डबल बॉन्ड लगाने की? हंसने वाले हो ये भी बता दे रहा हूं। हाँ बोले सर कार्बन सबके सब सेम लग रहे हैं, है ना? हाँ तो कहीं भी लगा दे, एक तो लग ही जाएगा, सोच लो। अरे बेटा ये कार्बन को देखो, अरे चार की चार वैलेंसी कंप्लीट हो चुकी है, कहां से डबल बॉन्ड आएगा इस पे? तो इस पे पॉसिबल ही नहीं है, not possible. कहां से डबल बॉन्ड आ जाएगा? डबल बॉन्ड आने के लिए कुछ होना भी तो चाहिए उसके पास। बात समझ में आई? ओके, तो टोटल हमारे पास कितने हो गए? एसाइक्लिक की अगर हम बात करें तो टोटल हमारे पास फाइव हो गए, जिसमें हमने कंप्लीट साइकिल नहीं बनाई वो फाइव हो गए। अच्छा जी, अब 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 साइक्लिक साइक्लिक की बात करेंगे, बिल्कुल करेंगे। तो क्योंकि एक रिंग होनी चाहिए, एक रिंग होनी चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहली रिंग हम ऐसे बना देते हैं, ये लीजिए, ये बन गया। ओके, कई बार होता है ये कि यहाँ पे कहानी खत्म हो गई सर, नहीं, रिंग के बारे में ये थोड़ी कहा है कि पांचों से रिंग बनना जरूरी। ओके, चार की रिंग बना दी, एक बाहर लगा दिया, ये भी तो पॉसिबिलिटी है। तो ये भी तो रिंग बना रहा है, साइक्लिक हो गया ना स्ट्रक्चर। अच्छा, अब देखिए बड़ा इंटरेस्टिंग है, नेक्स्ट जो है वो थ्री कार्बन की रिंग बना दी। यहां पे भाई एक आपने ऐसे लगाया, ओके, और एक ऐसे लगा दिया। ये समझ में आ गया? फाइव कार्बन लग गए। फाइव कार्बन दिखा दूं मैं आपको, one two three four five. लेकिन इसमें बड़ा इंटरेस्टिंग चीज होती है कि अभी ये कहानी खत्म नहीं हुई, मैं इसको ऐसे भी तो लगा सकता हूं। बात समझ में आई? अब कार्बन कहाँ गए? ये दो कार्बन हो गए। आप फॉर्मूला बना के देख लो, फॉर्मूला बना के बिल्कुल देखना बेटा, बहुत जरूरी है आपको। और एक और पॉसिबिलिटी है, हाँ ऐसे एक एच यहां लगा दिया, एक एच यहां लगा दिया, सॉरी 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 एच नहीं, सी सी सी, एच दिखाया नहीं, सी लगा दिया, सी लगा दिया। एक कार्बन ये रहा, एक कार्बन ये रहा और थ्री ये रहा। सी फाइव एच टेन बन गया होगा, चेक कर लो। ओके, हाँ, अब दो कार्बन से तो रिंग बन नहीं पाएगी है, तो हो गए थ्री फोर फाइव। तो थ्री वाले में ध्यान रखना, यहाँ पे थ्री बन चुका है, तो टोटल कितनी हुई? फाइव। तो फाइव साइक्लिक और फाइव एसाइक्लिक, टोटल आपके पास टेन। ध्यान रखिएगा ये स्ट्रक्चरल है, स्टीरियो की बात मैंने नहीं की है। तो हैवी वाला मैंने आपको करा दिया है, एक आसान वाला होमवर्क के लिए दे रहा हूं। सी फोर एच एट के आपको साइक्लिक और एसाइक्लिक, बिल्कुल साइक्लिक और एसाइक्लिक। जनरली होता क्या है ना बेटा, जैसे ही हम सी फोर एच एट देखते हैं तो हम कहते हैं C N H two N, ये तो एल्कीन है। लेकिन ध्यान रखिएगा ये, हाँ यहां से आप अगर डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट निकालेंगे तो वन आएगा, तो एल्कीन तो होगा, एक डबल बॉन्ड है इस पे, एल्कीन होगा, बिल्कुल सही बात है। लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि इसमें एक रिंग हो, ये साइक्लिक स्ट्रक्चर बन जाए, ठीक। तो ये आपको बताना है कि टोटल कितने पॉसिबल हैं सी फोर एच एट में साइक्लिक और एसाइक्लिक। और अगर पॉसिबल हुआ तो एक इसको देखिएगा सी फोर एच सिक्स, ठीक है। ये थोड़ा सा हैवी होगा तो नेक्स्ट क्लास में आते ही पहले हम इन्हें सॉल्व करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे टोटोमेरिज्म की ओर।